तो फ्रेंड्स, ये Central Bank का accountopeningform है, यानी कि Central Bank का खाता खुलवाने का फॉर्म है, ठीक है। तो ये आपको किसी भी Central Bank में जाना है और आप बोलेंगे कि हमें accountopeningform या खाता खुलवाने का फॉर्म चाहिए, तो आपको यहाँ पे फॉर्म मिल जाता है, ठीक है। तो फॉर्म मिल जाएगा तो गाइस ये चार पन्ना का होता है, यानी आठ पेज का, ठीक है। तो ये फॉर्म आपको ले लेना है। लेने के बाद आपको भरना है। तो भरने के लिए सबसे पहले आपको अपना कोई भी आईडी रख लेना है, जैसे आपका पहचान पत्र हो सकता है या आधार कार्ड या पासपोर्ट, कुछ भी आपका एक आईडी ले लेना है। उसके बाद अपना पैन कार्ड भी लेना है, ठीक है। तो गाइज ये सब दस्तावेज लेने के बाद आप, आपको क्या करना है कि ये फॉर्म को भरना है। तो भरने के लिए सबसे पहले देखिए ये फर्स्ट पेज हो गया। तो गाइज यहाँ पे सबसे पहले भरने के लिए देखिए यहाँ पे आपको शाखा डाल देना है, ब्रांच मतलब जिस ब्रांच में आप खुलवा रहे हैं जिस उस जगह का नाम डाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमने नाम डाल दिया। उसके बाद क्या करना है कि सबसे पहले नंबर कस्टमर टाइप, ग्राहक का प्रकार। तो आपको क्या करना है कि ये व्यक्तिगत है ना, इसी पे टिक कर देना है, इंडिविजुअल पे, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे आपको टिक कर देना है। अगर आप कुछ और हैं, कर्मचारी हैं या पेंशनधारी हैं, तो यहाँ पे उसका भी ऑप्शन है, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है कि देखिए सबसे पहले यहाँ पे पर्सनल डिटेल में आपको भरना है। अगर कुछ टाइटल लगाना चाहते हैं मिस्टर या मिसेस, तो यहाँ पे आपको लिख देना है, ठीक है। नहीं तो इसको छोड़ भी सकते हैं। आपको क्या करना है उसके बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपका नाम डालना है, पूरा नाम। तो उन्हीं का नाम डालना है जिसका अकाउंट खुलवाना है, उनके आईडी के हिसाब से डालना है, ठीक है। तो उनके आईडी के हिसाब से जो भी नाम है तो यहाँ पे फर्स्ट नेम डाल देंगे। अगर कुछ मिडिल नेम है तो यहाँ डाल देंगे, अगर मिडिल नेम नहीं है तो लास्ट नेम यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे नाम डाल दिया है सोनू और लास्ट नेम कुमार, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि यहाँ आपके पिता या पत्नी का नाम, पिता पति या पत्नी का नाम डालना है। गाइज अगर आप लेडीज़ हैं, शादीशुदा हैं, तो आप यहाँ पे अपने पति का नाम डाल सकती हैं, नहीं तो आपके पिता का यहाँ पे नाम डाल देंगे, ठीक है। आप, आप कोई लड़का है, कुछ भी है, जो भी है, तो यहाँ पे अपना पिता का नाम डाल देना है। तो पिता का नाम डाल देना है यहाँ पे फर्स्ट नेम, यहाँ पे मिडिल नेम, फिर यहाँ पे लास्ट नेम, ठीक है। उसके बाद क्या करना है कि यहाँ पे देखिए मदर का नाम डालना है, माता का नाम, तो माता का नाम यहाँ डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम डाल देंगे। अगर कोई मिडिल नेम है तो मिडिल नेम भी यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। और गाइज यहाँ पे टाइटल अगर कुछ लगाना चाहते हैं मिस्टर या मिसेस, तो यहाँ लगा सकते हैं। इसमें भी है, फादर्स नेम में भी है, टाइटल लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये सब डिटेल आपको फादर्स नेम, यहाँ पे अपना नाम, फिर फादर्स नेम, फिर मदर्स नेम डालने के बाद आपको यहाँ पे आना है। गाइज यहाँ पे देखिए मटेरियल स्टेटस, मतलब आप शादीशुदा हैं कि अनमैरिड हैं, तो आप जो भी हैं मैरिड हैं तो यहाँ पे टिक करेंगे, अनमैरिड हैं तो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद संबंध कोड में यहाँ पे पिता, यहाँ पे पति पत्नी जो भी हैं, यहाँ पे जो नाम डाला है आपने, ठीक है, तो वही टिक कर देंगे। आपने पिता का नाम अगर डाला है तो यहाँ पिता पे कर देंगे टिक। उसके बाद गाइज यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपका डाल लेना है, मतलब जिसका अकाउंट खोलवा रहा हूँ उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल लेंगे आईडी के हिसाब से, यहाँ पे दिन और यहाँ पे माह, फिर यहाँ पे वर्ष, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिंग डालना है, जेंडर मेल फीमेल जो भी है यहाँ पे टिक कर लेना है, मेल है तो मेल पे, अगर फीमेल है तो फीमेल पे। उसके बाद यहाँ पे नेशनैलिटी राष्ट्रीयता आपको भारतीय कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको पैन कार्ड का नंबर अपना डाल देना है, सही सही पैन कार्ड पे आपको लिखा रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर डाल लेंगे, ठीक है। फिर आना है आपको तीन नंबर में, देखिए यहाँ पे आपका पूछ रहा है वर्तमान निवास, मतलब आपका प्रेजेंट एड्रेस क्या है, तो वो एड्रेस यहाँ पे डाल देना है। मकान संख्या अगर है तो डाल देंगे। अगर आप कोई सोसाइटी अपार्टमेंट में रहते हैं तो यहाँ पे सोसाइटी अपार्टमेंट का नाम डाल देना है। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे आपको सिटी या विलेज, अगर आप विलेज में हैं तो अपना गांव का नाम, विलेज का नाम, अगर सिटी में रहते हैं तो नगर का अपना नाम डाल देंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको ज़िला डाल देना है, किस ज़िले से आप, मतलब किस ज़िले में रहते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्टेट का नाम डाल देना है, जिस स्टेट में है वो डाल देंगे। फिर यहाँ पे आपको कंट्री अपना इंडिया डाल लेना है। फिर आप जहाँ रहते हैं उसका एरिया कोड यहाँ पे पिन कोड डाल देना है, ठीक है। पिन कोड डालने के बाद आपको यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर अपना सही सही डाल लेना है, ठीक है। मोबाइल नंबर डालना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। मोबाइल नंबर डाल लेंगे। फिर यहाँ पे देखिए ईमेल आईडी पूछ रहा है, तो अपना ईमेल आईडी आपको डाल लेना है सही सही। अगर ईमेल आईडी नहीं है तो इसको छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं नीचे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे दे रहा है please tick if permanent address is same as residential address. यहाँ पे इसका कहने का मतलब यहाँ पे अगर आप ये वर्तमान पता है उसके जो सेम एड्रेस पे ही आप, आपका परमानेंट एड्रेस है तो सिर्फ यहाँ पे टिक लगा देना है, ठीक है। आपको यहाँ पे भरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका वर्तमान एड्रेस कहीं और है और परमानेंट एड्रेस कहीं और है तो यहाँ पे आपका वो डालना पड़ेगा, ठीक है। तो वैसे ही अगर आपका परमानेंट एड्रेस है तो यहाँ पे भर लेंगे, नहीं है तो ये सिर्फ टिक कर देंगे, ठीक है। तो परमानेंट एड्रेस सेम वैसे ही भर लेना है जहाँ जहाँ पे आपका एड्रेस है परमानेंट। तो यहाँ पे मकान संख्या, फिर यहाँ पे अपार्टमेंट का नाम, अगर आप किसी गांव से हैं तो यहाँ पे देखिए गांव या शहर से हैं तो नगर से हैं तो यहाँ पे नाम गांव का या नगर का नाम डाल लेंगे। फिर आपका डिस्ट्रिक्ट जहाँ है डालेंगे, फिर अपना स्टेट डालेंगे, फिर कंट्री इंडिया डालेंगे, फिर वहाँ एरिया का पिन कोड डालना है। फिर वैसे ही यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल लेना है, ठीक है। मोबाइल नंबर सही सही डालेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देना है। उसके बाद क्या हुआ कि आपका ये फर्स्ट वाला पेज जो है कंप्लीट हो गया, आपको सेकंड पेज पे आना है, ठीक है। तो गाइज आप लोग देख सकते हैं ये सेकंड पेज आ गया, ठीक है। सेकंड पेज में देखिए यहाँ पे चार नंबर में देखिए पहचान का प्रमाण, देखिए प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी डिटेल। तो यहाँ पे आपको दस्तावेज का नाम देना है, क्या डॉक्यूमेंट दे रहे हैं आप, ठीक है, पहचान के तौर पे। तो आपका जो भी मतलब ये आईडी है, आईडी में आधार कार्ड भी हो सकता है, अगर पासपोर्ट दे रहे हैं तो पासपोर्ट यहाँ पे लिख देंगे, ठीक है। तो हम आधार कार्ड दे रहे हैं तो यहाँ पे आधार कार्ड लिखे हैं। फिर वो डॉक्यूमेंट नंबर आपको डाल देना है, मतलब जो आईडी दे रहे हैं, अगर पासपोर्ट दिए हैं तो यहाँ पासपोर्ट नंबर डाल लेंगे, अगर ड्राइविंग लाइसेंस दिए हैं तो ड्राइविंग लाइसेंस नंबर डाल लेंगे, अगर आधार है तो आधार कार्ड का नंबर यहाँ डाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर आप पासपोर्ट दिए हैं तो यहाँ पे देखिए वो मतलब यहाँ पे आपको कहाँ कहाँ से इशू हुआ है पासपोर्ट, ये नाम यहाँ पे भरना पड़ेगा जिस जगह से हुआ है। फिर पासपोर्ट का इशू डेट यहाँ पे डालना पड़ेगा, डेट महीना ईयर, ठीक है। अगर आप आधार कार्ड अगर या कोई आईडी डाले हैं तो सिर्फ वहाँ पे आईडी का नाम और उसका नंबर डाल लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए पते का प्रमाण विवरण, मतलब एड्रेस प्रूफ में क्या दे रहे हैं, ठीक है। तो एड्रेस प्रूफ में भी आपका पासपोर्ट भी हो सकता है, आधार कार्ड भी हो सकता है। तो यहाँ पे हमने भी आधार कार्ड ही दिया है एड्रेस प्रूफ के तौर पे, तो यहाँ पे आधार कार्ड लिख लिया है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आधार कार्ड का फिर वैसे ही नंबर आपको डाल लेना है, ठीक है। जो डॉक्यूमेंट दे रहे हैं उसी डॉक्यूमेंट का नंबर यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे नीचे आना है, नीचे आना है तो देखिए यहाँ पे आपका पांचवा नंबर में यहाँ पे यहाँ पे साइन कर देना है आपको अपने बॉक्स में, मतलब जिसका अकाउंट खुल रहा है वो आदमी यहाँ साइन कर देगा, ठीक है। साइन करने के बाद यहाँ पे आपको वही डेट भरना है जिस डेट में आप फॉर्म दे रहे हैं बैंक में, ठीक है। उसके बाद प्लेस का नाम, स्थान का नाम यहाँ पे दे देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए ये सेकंड पेज जो है आपका कंप्लीट हो गया, आपको अब आ जाना है थर्ड पेज पे, ठीक है। फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं हम थर्ड पेज पे आ गए हैं, तीसरा पेज पे। तो तीसरा पेज पे देखिए रिलीजन, यहाँ पे धर्म, आपको जो भी आपका धर्म है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, आपको वहाँ पे टिक लगा लेना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमने टिक लगा लिया। फिर आपको यहाँ पे श्रेणी कैटेगरी मतलब पूछ रहा है किस जाति से हैं, अगर आप सामान्य जनरल कैटेगरी से हैं तो यहाँ पे जनरल करेंगे, एससी से हैं तो यहाँ पे, अगर आप एसटी से हैं तो यहाँ पे, ओबीसी हैं तो यहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो देखिए गाइस यहाँ पे आपको अपना जाति पे टिक कर लेना है जो है। उसके बाद यहाँ पे पेशा पूछ रहा है, ठीक है, मतलब ऑक्यूपेशन क्या है, क्या करते हैं आप। अगर आप गाइस सैलरी अगर उठाते हैं, कोई कंपनी में काम करते हैं तो यहाँ पे सैलरी पे टिक कर देना है। अगर आपको कोई बिजनेस है तो यहाँ पे टिक कर लेंगे, अगर आप स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे टिक कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद गाइस देखिए अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो यहाँ पे अगर टिक किए हैं तो यहाँ पे देना पड़ेगा लाइन ऑफ बिजनेस, किस तरह मतलब किस तरह का आपका व्यापार है, मतलब उत्पादन है कि व्यापारिक है कि खुदरा व्यापारिक है कि एग्रीकल एग्रीकल्चर है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी है अपना टिक कर लेना है, ठीक है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे इस या वेतनधारी है तो यहाँ पे कुछ आपको टिक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद गाइज अगर आप एम्प्लॉय दिए हैं, अगर कौन सा मतलब सेल्फ एम्प्लॉय बिजनेस दिए हैं तो यहाँ पे टिक कर लेंगे, जो भी आपका मतलब जिस सेक्टर से बिजनेस है। अगर नहीं है तो यहाँ पे कुछ नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद गाइज देखिए यहाँ पे आ जाना है एजुकेशन पे, शिक्षा पे, मतलब क्या एजुकेशन है आपकी। अगर आप अनपढ़ हैं तो इलिटरेट पे मतलब टिक कर देंगे, अगर आप ग्रेजुएशन किए हैं तो यहाँ पे, पोस्ट ग्रेजुएशन है तो यहाँ पे, ठीक है। गाइज यहाँ पे देखिए मैट्रिक का ऑप्शन नहीं दे रहा है, अगर आप मैट्रिक तक ही किए हैं तो यहाँ पे मैट्रिक लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पे आपको क्या करना है कि देखिए यहाँ पे दे रहा है ग्रॉस एनुअल, मतलब आपका वार्षिक आय क्या है, एनुअल इनकम, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जितना भी है आप डाल सकते हैं, साठ हज़ार से कम है तो यहाँ पे डालेंगे, अगर साठ हज़ार से और एक लाख के बीच में है तो यहाँ डालेंगे, अगर एक लाख से ज़्यादा पाँच लाख से कम है तो यहाँ पे करेंगे, और पाँच लाख से ज़्यादा पंद्रह लाख से कम तो यहाँ पे, ठीक है। तो इसको अपने हिसाब से टिक कर लेना है। उसके बाद देखिए सोर्स ऑफ इनकम, आय का स्रोत, मतलब मतलब आपका जो पैसा है वो कैसे आता है, मतलब सैलरी से आता है कि पेंशन से कि व्यवसाय से है, तो जो भी आपको टिक कर लेना है, ठीक है। अगर आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो यहाँ पे टिक कर लेंगे, अगर यहाँ पे बिजनेस है तो बिजनेस पे कर लेंगे, ठीक है। तो जैसे कि हमने यहाँ पे कर लिया है, ठीक है। अगर कोई अन्य है तो यहाँ पे कर देंगे, ठीक। उसके बाद गाइज आपको नीचे आना है, देखिए यहाँ पे दे रहा है अगर कोई आपका लोन है या कुछ कंज्यूमर लोन, कार लोन या बिजनेस लोन कुछ भी है तो यहाँ पे करेंगे यस में, अगर नहीं है तो यहाँ पे नहीं नहीं पे क्लिक कर देना है तीनों पे। फिर यहाँ पे भी हाउस लोन है तो यस, अगर नहीं है तो नहीं, ठीक है, या एजुकेशन लोन है तो यहाँ पे नहीं पे क्लिक कर दिया हमने, हमने कोई लोन नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है कि ये थर्ड नंबर कंप्लीट हो गया, हमको चौथे पेज पे आना है, ठीक है। उसके बाद गाइस देखिए चौथा पेज पे हम लोग आ गए। यहाँ पे देखिए लिखा है केवल बैंक प्रयोग हेतु, फॉर बैंक यूज ओनली, ठीक है। तो ये बैंक वाले लोग भरते हैं, लेकिन यहाँ पे अपना नाम आप डाल सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका जो नाम है यहाँ पे प्रथम नेम और मिडिल नेम है तो डालेंगे, और यहाँ पे लास्ट नेम, ठीक है। तो यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ में क्या आपने दिया है, पहचान पत्र में, पहचान प्रमाण में, तो आपका हमने आधार दिया है तो यहाँ पे आधार कार्ड लिख लेंगे। फिर यहाँ पे निवास में क्या दिए हैं, तो निवास में भी आधार दिए हैं तो यहाँ पे आधार हम लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये मतलब जो है देखिए यहाँ पे information about income of the applicant, मतलब इसको यहाँ पे नकद कैश पे कर देना है, ठीक है। मतलब लेन देन कैसे करना है, नकद कैश से करना है, तो यहाँ पे नकद पे क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये जोखिम वर्गीकरण के लिए दे रहा है, तो यहाँ पे निम्न कर देंगे, लो कर देंगे, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पे देखिए नीचे आना है, तो नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे यहाँ, यहाँ पे जो है आपको ये बचत खाता खुलवा रहे हैं, मतलब सेविंग अकाउंट, तो यहाँ पे टिक कर देना है। फिर यहाँ पे मतलब किस स्थान का है वो ब्रांच यहाँ पे डाल देना है। फिर उसी मतलब वही डेट आप डालेंगे। ये तो मतलब ये जो है ना चौथा पेज, ये बैंकर्स लोग भरते हैं, लेकिन आप चाहें तो भर सकते हैं, ठीक है, नहीं तो ये बैंकर्स लोग भरेंगे। फिर आपको आना है पांचवें पेज पे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं ये उसके बाद वाला पेज आ गया। तो यहाँ पे आपको अपना दिनांक भर लेना है, ठीक है, यहाँ पे दिनांक भर लेना है। फिर यहाँ पे शाखा वही भर लेना है जिस जगह का मतलब ब्रांच है, फिर ब्रांच का नाम, फिर यहाँ पे डेट। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे आपको बचत खाता सेविंग अकाउंट यहाँ पे टिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको फिर यहाँ पे नीचे आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखिए आवेदक की जानकारी अप्लीकेंट डिटेल में यहाँ पे देखिए सोनू कुमार हमने नाम डाल दिया है, फिर से यहाँ पे प्रथम नेम और यहाँ पे लास्ट नेम, ठीक है। गाइज अगर आप ज्वाइंट अकाउंट खुलवा रहे हैं, एक से ज़्यादा आदमी है, तो यहाँ पे देखिए सेकंड होल्डर्स नेम, अगर दूसरा आदमी है जो उसका नाम यहाँ पे डालेंगे, ठीक है, और उसका भी यहाँ पे लास्ट नाम डालेंगे। तो गाइज ये हमारा ज्वाइंट अकाउंट नहीं खुलवा रहे हैं, ठीक है, ये पर्सनल अकाउंट है, ज्वाइंट अकाउंट नहीं है। तो उसके बाद क्या करना है, अगर ज्वाइंट अकाउंट खुलवा रहे हैं तो यहाँ पे भी सेकंड में नाम डाल देना है, जिसका मतलब साथ में नाम जुड़वाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद गाइज देखिए यहाँ पे दे रहा है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये दे रहा है कि अगर मतलब माइनर आप हैं, आपका 18 साल से कम उम्र है, तो यहाँ पे गार्जियनशिप में नाम डालना पड़ता है। गार्जियन में किसका नाम आप दे रहे हैं, तो यहाँ पे आपको नाम डाल देना है, फादर्स नेम ही डाल देंगे आप। देखिए तो फादर्स का यहाँ पे फर्स्ट नेम, फिर यहाँ पे मिडिल नेम, फिर यहाँ पे लास्ट नेम, ठीक है। उसके बाद गाइस देखिए ये जो है ये वाला भी पेज जो है कंप्लीट फिल हो गया। उसके बाद आपको नेक्स्ट पेज पे आना है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं परिचालन का प्रकार, मोड ऑफ ऑपरेशन। तो यहाँ पे गाइज अगर आपका मतलब एक मतलब ज्वाइंट अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे सेल्फ भरेंगे स्वयं, ठीक है।
अगर गाइस आपका ज्वाइंट अकाउंट है, एक से दो आदमी अकाउंट इसमें खुलवाना है, दोनों आदमी का नाम रहेगा तो ये ज्वाइंट ज्वाइंटली रूप से डालेंगे, ठीक है। तो आपका अगर सिंगल अकाउंट है तो सेल्फ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नीचे में आपको दे रहा है क्या क्या सेवा लेना है, ठीक है, सर्विस रिक्वायर्ड। तो यहाँ पे एटीएम कार्ड लेना है, तो एटीएम कार्ड पे कौन सा नाम चाहिए, तो इस बॉक्स में आपको नाम डाल देना है, वही नाम एटीएम कार्ड पे छप पे आएगा। और फिर अगर ज्वाइंट अकाउंट है उनका भी एटीएम चाहिए, अगर ज्वाइंट अकाउंट आप खुलवा रहे हैं तो उनका भी अगर एटीएम लेना है तो उनका भी नाम डाल देंगे। अगर आपका पर्सनल सिंगल अकाउंट है तो यहाँ पे डालने की ज़रूरत नहीं है किसी का नाम, तो यहाँ पे आपका नाम हो जाएगा। उसके बाद गाइज यहाँ पे देखिए नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे दे रहा है कि एसएमएस अलर्ट, ठीक है। तो एसएमएस अलर्ट आपको हाँ कर देना है, यस पे टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल बैंकिंग आप लेना चाहते हैं तो हाँ, नहीं तो नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एसएमएस अलर्ट करेंगे तो आपका मतलब जो भी ट्रांजेक्शन होगा लेन देन उसका मैसेज आपको मोबाइल नंबर पे आएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपको इंटरनेट बैंकिंग लेना है तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, मतलब इंटरनेट बैंकिंग में सिर्फ देखना है कि ट्रांजेक्शन भी करना है, तो यहाँ पे लेन देन पे टिक कर देंगे। फिर अगर गाइज आप चेकबुक चाहते हैं तो यहाँ पे चेकबुक पे टिक कर देंगे, नहीं चाहते हैं तो यहाँ पे नो कर देंगे, ठीक है। उसके बाद गाइज देखिए ये वाला भी मतलब पेज कंप्लीट हो गया। फिर आते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो फ्रेंड्स देखिए ये वाला पेज पे आ जाना है आपको और यहाँ पे आपको अपना नाम लिख देना है, जिसका अकाउंट खोला रहा है उसका नाम लिखेंगे। फिर यहाँ पे भी उसका नाम लिख देंगे, ठीक है। नाम लिखने के बाद हिंदी इंग्लिश में लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस आपको फिल कर देना है, आपका जो भी फुल एड्रेस है यहाँ पे भर देंगे आपके आईडी के हिसाब से। फिर यहाँ पे अपना साइन कर देना है, ठीक है। जो खाता धारक है वो अपना साइन कर देगा और यहाँ पे अपना फोटो लगा देना है, ठीक है। यहाँ पे फोटो लगाने के बाद गाइज आपको नीचे आना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये परिचालन का जो इंस्ट्रक्शन है, तो यहाँ पे सेल्फ कर देना है, स्वयं कर देना है, हिंदी में भी स्वयं लिख सकते हैं। उसके बाद गाइज देखिए ये वाला भी फॉर्म जो है कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट पेज पे आना है, ठीक है। उसके बाद गाइज ये देखिए हम नेक्स्ट पेज पे आ गए, नेक्स्ट पेज और ये लास्ट पेज भी है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए गाइज नॉमिनी का डिटेल आपको भरना है, तो जो जिसका अकाउंट है तो सबसे पहले वो अपना नाम यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद आपका ब्रांच कहाँ पे है, फिर ब्रांच जहाँ पे वो जगह का नाम डाल देंगे। फिर यहाँ पे देखिए नेचर ऑफ डिपॉजिट कौन मतलब जमा का स्वरूप, तो यहाँ पे सेविंग अकाउंट है तो सेविंग अकाउंट लिख देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए नॉमिनी का नाम क्या डालना है, मतलब किसका डाल डालना है, मदर्स नेम फादर्स नेम जो भी है आपको डाल देना है, ठीक है। तो गाइस देखिए हमने यहाँ पे मदर्स नेम का नॉमिनी का नाम डाला है, तो यहाँ पे उनका फर्स्ट नेम और यहाँ पे मिडिल नेम है तो डालेंगे, नहीं तो लास्ट नेम, ठीक है। तो यहाँ पे डाल दिया है। उसके बाद नॉमिनी जिसका डाले हैं उसका एज कितना हो रहा है, तो आपको जितना हो रहा है लिख देंगे। फिर यहाँ पे देखिए रिलेशनशिप ऑफ डिपॉजिटर, मतलब नॉमिनी का संबंध क्या है जिसका अकाउंट है उससे, तो जो भी संबंध है यहाँ पे लिख देंगे, मदर्स फादर्स ब्रदर्स जो भी है, ठीक है। उसके बाद गाइस देखिए यहाँ पे जो है आपको अपना नॉमिनी का जिस जो इसका नाम डाले हैं नॉमिनी में, उसका यहाँ पे पूरा फुल एड्रेस भर देना है, ठीक है। एड्रेस भर देंगे यहाँ पे। उसके बाद उसका मोबाइल नंबर यहाँ पे सही सही डाल देना है, ठीक है।
उसके बाद गाइज देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी है तो डाल भी सकते हैं, अदरवाइज छोड़ भी सकते हैं, ठीक है। ये सब डालने के बाद गाइज देखिए यहाँ पे अगर आप नॉमिनी का नाम जिसका डाले हैं, अगर उसका उम्र अठारह से कम है, नॉमिनी का उम्र अठारह से कम है, तो ये सब डिटेल आपको भरना पड़ता है, ठीक है। और अगर आपका उनका अठारह से ज़्यादा है तो यहाँ पे भरने की ज़रूरत नहीं है। फिर यहाँ पे देखिए उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे देखिए नीचे आना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, तो फिर जिसका अकाउंट है इस बॉक्स में साइन कर देना है आपको। उसके बाद गाइज देखिए यहाँ पे अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं जो अकाउंट खुलवा रहे हैं तो यहाँ पे थंब लगाना है, थंब लगाएंगे तो जो अगर आप अनपढ़ हैं गाइज, पढ़े लिखे नहीं हैं, तो आपको यहाँ पे दो गवाह का भी नाम डालना पड़ेगा, उसका पता, ठीक है। अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं तो यहाँ पे देखिए विटनेस वन और विटनेस का पता भी यहाँ पे चाहिए, फुल एड्रेस, फिर उसका हस्ताक्षर, और यहाँ पे सेकंड मतलब गवाह, फिर उसका पता, फिर उसका हस्ताक्षर, ठीक है। तो गाइज ऐसे करके देखिए ये वाला जो है मतलब जो फॉर्म है पूरा फिल हो गया, मुकम्मल हो गया, पूरा तरीका से फिल हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पे फर्स्ट पेज आ गया जो कि हमने भर रखा था पहले से। और यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे भी फोटो लगा देना है, ठीक है। जिसका अकाउंट खुलवा रहे हैं यहाँ पे भी फोटो लगा देंगे, फिर अपना आईडी ले जाना है, फिर पैन कार्ड लेके जाएंगे तो आपके बैंक में आपका अकाउंट खुल जाएगा।